आप सभी को Mohit Vashist का नमस्कार। आज इस वीडियो के माध्यम से हम ज्योतिष शास्त्र के परिचय के बारे में जानेंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप सभी मेरी वीडियोस को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। तो आइए शुरू करते हैं ज्योतिष शास्त्र के सामान्य परिचय को। ज्योतिष शास्त्र की परिभाषा इस प्रकार से की गई है, ज्योतिषाम सूर्यादि ग्रहणाम बोधकम शास्त्रम, अर्थात सूर्यादि ग्रह और काल का बोध कराने वाला शास्त्र ज्योतिष शास्त्र कहलाता है, जिसके अंतर्गत ग्रह, नक्षत्र, ग्रहाचार, उदय अस्त, धूमकेतु, ग्रहों का परिभ्रमण, ग्रहण, ग्रहों की स्थिति और उनका मानव जीवन पर प्रभाव आदि विषयों का अध्ययन ज्योतिष शास्त्र के अंतर्गत ही किया जाता है। कुछ विद्वानों के अनुसार नभोमंडल में स्थित ज्योतिष संबंधित विद्या को ज्योतिर्विद्या कहते हैं तथा जिस शास्त्र में इस विद्या का संपूर्ण निरूपण किया जाता है वही ज्योतिष शास्त्र है। ज्योतिष शास्त्र का एक अन्य नाम ज्योतिष शास्त्र भी है, जिसका अर्थ प्रकाशदायक अथवा प्रकाश से संबंधित शास्त्र होता है। अर्थात जिस शास्त्र से संसार का मर्म, जीवन मरण का रहस्य और जीवन के सुख दुख के संबंध में पूर्ण प्रकाश प्राप्त होता है, वह ज्योतिष शास्त्र है। जगत की एक दिव्य ज्योति का नाम ही जीवन है और ज्योति का पर्यायवाची ज्योतिष है। तो ग्रह, नक्षत्र आदि खगोलीय ज्योतिष पिंडों का प्रतिपादन जिसमें हो वह ज्योतिष कहलाता है, अथवा जिस शास्त्र में ग्रह, नक्षत्र, विज्ञान तथा संसार के शुभाशुभ का ज्ञान हो उसे ज्योतिष शास्त्र कहते हैं। ज्योतिष शास्त्र का संबंध मनुष्य के जन्म जन्मांतरों से जुड़ा हुआ है। ज्योतिष शास्त्र का दूसरा नाम काल विधान शास्त्र भी है, क्योंकि काल का निरूपण भी ज्योतिष शास्त्र के द्वारा ही किया जाता है। मानव जीवन काल तथा कर्म के अधीन होता है। पूर्व जन्म में जो व्यक्ति ने कर्म किए होते हैं तो उन्हीं कर्मों के अनुसार व्यक्ति की प्रवृत्तियां तथा उसके भाग्य का निर्माण होता है।
ऐसा ज्योतिष शास्त्र में माना गया है। इस ब्रह्मांड में जो भी चराचर जीव है, उनमें पंच महाभूत, तीनों गुण, सत, रज, तम, सात प्रकार की धातुएं आदि ग्रहण नक्षत्रादि के प्रभाव में रहते हैं। इनमें से किसी में पृथ्वी तत्व अधिक पाया जाता है तो किसी में जल तत्व, किसी में अग्नि तत्व, किसी में वायु तत्व तो किसी में आकाश तत्व का अंश अधिक होता है। किसी जातक में सत्वगुण, किसी में तमोगुण तो किसी में रजोगुण अधिक होता है। प्रत्येक व्यक्ति की शारीरिक संरचना भी विशेष प्रकार की होती है। इन सभी परिस्थितियों का कारण ग्रह योग बल है। जिस जातक का जैसा पूर्व जन्मार्जित कर्म रहता है, वह उसी प्रकार की ग्रह स्थिति में उत्पन्न होकर जीवन भर कर्म अनुसार शुभ अशुभ फल का भोग करता रहता है। इन विषयों से संबद्ध सिद्धांतों को ऋषि मुनियों ने जाना और वे सिद्धांत ही ज्योतिष शास्त्र का मूल आधार बने। तो इस प्रकार से आज हमने ज्योतिष शास्त्र के सामान्य परिचय के बारे में जाना। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। धन्यवाद।